श्वाबी मांद्र सम्रिद्धिक अभियान मा निरंतर न्यूज नमस्कार, न्यूज 24 टेलिविजन को पाउड न्यूज मा तपायलाई हार्दीक स्वागत्छ दर्शक बिन्द, सन उन्नाई से पचासी दिसेंबर सात्र आठ तारिक मां बंगलादेश को राजधानी धाका मां दक्षिन एसियाली सोयक संगठन सार्क को पहिलो शिखर सम्रिन भायको थियो सार्क को बड़ा पत्रमा बंगलादेश, भुटान, भारत, मालदिर्स, नेपाल, पाकिस्तान र श्रिलंका सहेत सात राष्टले हस्ताक्षर गरे का थिये सन 19-8 मा रक्षिन एसियाली स्यत्रमा विकसित भायको छेत्री एकताको भावनालाई बंगलादेश का ततकालीन राष्टपती जियाउर रह मानले बिशेश पहल गरे का थिये थेस अगी नेपाल का ततकालीन राजा बिरेंद्र सहाले सन 19-7 ताका कोलंबो युजना परामर्श दात्री सम्मेलन मा नेपाल को नदी नालालाई एस छेत्रको मुलुक को हीत का लागी प्रयोक गर्न अहुआन गरे का थिये एसाई सपनालाई साकार पार्न सोर जनवरी 1960 मा काठमान्डो मा सार्क को सचिवा लए इस्थापना गरियो र कांचो राष्ट को रूपमा अफकान इस्थानलाई भित्रयाय पची सार्क मा सद्दस्य राष्टर को संख्या आठ पुगे को छा र सार्क छेत्रमा आपसी भात्रितो सद्भाव विकास करना कलागी इस्तापीद भायको सार्क को भविश्य फेरी ये तिबेला शंकट मा परेको सा भारत्र पाकिस्तान 20 को निरंतर को दोंदले गतिलीन नसकेको सार्क फेरी और निश्चय को भुमरीमा तानियेको सा आगामिक कातिक 24 र 25 कते पाकिस्तान मा तय गरियेको सार्क को शिकर समयन मा भारत, बंगलादेश, अफगानिस्तान र भुटान ले भाग नलीने भने पाची और निश्चित बनी रहा को सा भारत र पाकिस्तान 20 बडे को दुन्द को कारण निरंतर सार्क एसको शिकार बंदे आयको सा सन 2002 मा पाकिस्तान र भारत को दुन्द बडे पची 200 सार्क 4 बर्श पची मात्रे भायको थियो र इदुई सक्ती राष्ट्र के कारण अठारों सार्क पनी तीन बर्ष पची मात्रै नेपाल मा भायको थियो र अहिले पनी कस्मिर को मुद्धाला इले र भारत्र पाकिस्तान युद्ध को तयारी मा लागे पची सार्क को भविश्य मा थी नई प्रष्ण चिन्न उठी रहायको छा अहिले नेपाल अध्यक्षे राष्ट भायकाले पनी सार्क गराउनक लागी निरंतर संबाद को जरूरी देखिन चा तर भारत्र पाकिस्तान युद्ध को तयारी मा लागे का चान ती दुबै देश मा आफना स्वैनिक लाई तो यारी अवस्तामा राखे पची सार्क को भविश्य मा प्रष्ण चिन्न उठी रहायको छा रा आजको पाउन्यूज भारत्र पाकिस्तान वीज बडेको दुरीले साक्पो भविश्य अन्योल मा पारेक बारी केंदरीत छा अहीले दच्छड एशिया काई द्यान भारत्र पाकिस्तान वीज बर्दो तनाव रा नसकने युद्ध मा केंदरीत भायको छा खासगडी बिहिबार भायको दुरी देश बीज को दोंदले संबावीत युद्धलाई संकेत गरेको छा रा यो पिशय अब दच्छड एशिया भर्नाई सर्भाधी चासो को बनेको छा यसे को कारण अगामी कार्तिक 24 र 25 कते पाकिस्तान का लागी तय गरियेको दुर्चिड एशियाली सहयोक संगठन सार्क को वैठक को संबुख मा भायको बारत पाक दोंदले सम्मेलन लाई नै प्रभाभ पार्ने निश्चित छा बारत पाकिस्तान बंगलादेस र भुठान ले निर्धारित सार्क संबुख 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 संबु पर्धान मंत्री पुष्पकमल दाहाले केही दीन अगी निर्धारित समय में सार्क समयलन होनुपर ने बताये का थिये प्रमुख प्रतिपची दल नेकपा एमालेका देच्या केपी सर्मा ओरिले भने अध्याच्या राष्टा का हैसियत मा नेपाल सरकार जुन तरिकाले प्रस्तुत न परने हो तेशो नभायक भंदई सरकार को आलोचना गरी रहे काछन। प्रधानमंत्री पुष्प कमल दाहाल का परवराष्ट सल्हाकार डॉक्टर रीशी अधिकारी ले बने नेपाल अंतराश्ची आतंकबाद को विरुद्धा मा रहे का बताये गाछन। भारत पार दोंदक विशय मा अहिले नेपाल ले मुख खलना नहुने बन दाई। नेपाल अतंकबाद को पच्यमा कहिले उभीना नसकने उनको धर्क छा। उनले भारत विना को सारको अउचित्य नहुने मा पनी जोड दिये काछन। अर्थबीद डॉक्टर विशंभर प्यक्यूरल ले बने शारकलाई अहिले अहिले नेपाल दोंदक विशंभर प्यक्यूरल ले बने अर्थबीद डॉक्टर विशंभर प्यक्यूरल ले बने शारको अउचित्य नहुने बताया काछन। अब त्यों साफ्था मा बने बने वहने शेंसिटिव लीश्ट मांचू आमे नेगेटिव लीश्ट पनूला। अब इम्पोर गरने बस्तु अर्मा करें 68 प्रोड़क्स अरुलाइं अयले त्यों टेस्ट लाएं मान्ने ना दियेके शें। अब साफ्था को आई शेंगे रात्येश्मण गरेवों ट्रेड को पर्तिशन्त की शता वन्ना करें। इंट्रारिजिनल ट्रेड पास पर्तिशन्त वन्ना कम। साफ्था लाए आधार मना अयले ठुट वो सब्दामा आन्या अप्रिशेट गर्शं। 2.5% मात्रे साफ्था को आणार्म भरिएको ट्रेड लेत्यती मात्र ओवर्ट शा भने विशेटा जो पास्तमा इनिफेक्टिट शा। संपुनो कुरार भुमिंधेरी बैलार्टरल ने हो। बारत पाकिस्तान तनाता कायरण अहिले सार्क सम्मेलान अन्योल मा रहेकाले और देच्छे राष्टक वहिसियत ले आपनो दाइत्यो प्रभापकारी डंगले निर्भाहा गर्णू परने पर राष्ट मामिला का जानकार निस्चल नात पांडेको तर कशा। इनिसियाटिव जरुने को लागी, मीटिंग और बारत पाकिस्तान पिस्तान पिस्तान समय समय मा और ईस्ताउ तब कुझ प्लापवर्म बाटने वाहां बात लगू अगलेश। प्रद्रम्न विक्लम साहक तरकमा बने सार्क सम्मेलन इस्तजित हनु नवलो कुरा नभायक बंदै आयोजक राष्टमा अन्तरिक समयस्य भए इस्तान सार्न सकिने मा उनले जोड दियेगा छन। भारत पाकिस्तान दोंदक विशाय नई आभईन रो एसले सार्क लाष्ट अहर सगई नेपाल लाइपनी प्रतच्य परच्य प्रभा परने रिच्जित छा। बटना क्रम सगई जन्माई देखिको सत्रुता मल्दै आयका भारत रपाकिस्तान पुनह औरक युद्ध को नजिक पुले का छन। सुरुमा इंदुस्तान रो खालिस्तान को रुपमा वेवाजित इद्वी मलुक जहीले पनी कस्मीर को मुद्धालाई लिए रप आमने सामने होदे आयका छन। तर एसपटक निहू कस्मीर भायबनी तेसको बाचिता बलुचिस्तान सम्मापुगदा युद्ध को बादल नराम ररी मडाई रिये पो हो। र जून सुके बेला युद्ध भुनसकने अवस्ता देखिये पोछ। कस्मीर कश को हो युँ प्रस्णको जवाखका लागी इस्ताणियालाई अधिकार दिनुपर ने आवाज पाकिस्तान ले उठाऊ दे आयकोछ। तर भारत ले कस्मीर लाई अपनो अभिन्न अंगमां दे आयकोछ। कश्मिर पनी भारत अदिनस्त र पाकिस्तानी भुमिमा विवाजित छ तर सिंगो कश्मिर डरलाग दो मुध्दा बंदे आयको श यो दुई मुलुग बीज को बिवात को ब्यू यही भाय पनी पच्छिलो समय बलुचिस्तान को मुद्दा उठाएर बारत ले पाकिस्तान को सातो लिना खजे को छ अपागानिस्तान देखी इरान सम्म सामेप्रता राखने बलुचिस्तान पाकिस्तान बाटा अलगोने अहरात्र सन्घर्श करदे आएको चoust बलुचिस्तान मा मानाव अधिकार को चरम उनलंगन भायको मुद्धा भारत ले सम्यक्त राष्ट संग समच्य पुर्याय पछी कस्मीर मा थप कचड़ा शुरु भायो पाकिस्तान लेक पड़ा जबाव दिने चेताओनी दिदाई गर्दा भारत का सत्र संगी कस्मीर मा मारी एपनी यो विवादले बिहिबार आगो मा गियुथ अपने काम गरेको छब भारतिय सेना कस्मीर को सिमा बित्र कुषे र दुई आतंक बाविको हत्या गरेको दावी करेको छब तरो ती दुई बेती पकिस्तानी साहिनिक भायो को पकिस्ताने बथायेको छब दुबे देश ले सिमा नायका इस्कुलहरू बंदभायका छन, सईनी करूलाई लणायका लागी तोयारी अभस्तामा राखिये गुछा बने, प्रतिपची अबले समेत विश्वास लिएर अगी बन्न, दुबे देश का सरकार सब लिया छन। यो घटना पछी पाकिस्तान ले आकनो स्वाभिमान माथी दावा बलेको निश्कर्श निकालेको छा। अब यो विवाद एत्तिकई माँ सल्टने अभस्ता साइना, समधान, भारतार, संबाद नवाई, युद्धने देखेका इदुई मुलुप गिच्चको सिंधको प्तानिलाईली एर पनी चरको विवाद ब्यायकोछ। तरो इदुई बीचको लणाईले साडेको जुदाई, बादशाको मिचाई जाई अभस्ता उत्पण्न नहोला बन्ना सकिरेना। सब बंदा छुलू असर को रूप माँ दच्चड एशियाली चेत्रिय सहयक संगठं सार्क प्रभावित बन्ने अभस्ता देखेकोछ। तारत्र पाकिस्तान बीच बिग्रदो सम्माँ धले, दच्चड एशियाली मुलुकमार खब संकट परने अकलन सजीलाई गादो सकिन्छा। अब यदी सम्मेलन ना होने ओने तेसको बिकल्प कसरी गरने, दोसरो कुराचे ने यो छेत्र माँ चाहिने टेंशन बढ़ना नदी नलाई, सारको अध्यक्चे को हैसेतले, के गरने, बोलीगार यहां यो टेंशन बढ़दे गवावने यो छेत्र का जन्ताला प्रभावित यो छेत्र चाहिन तबाएं को के उनसक्चा वंदेखी विकास को योड़ा चाहिने जुन उलीएर चाहिन, अगाडी बडी राचा और खासकर भारत लाई पनी, के वंदेखी विकास को योड़ा मोदी जुन योड़ा विजन देखानू बाचा तो प्रभावित उन्चा ने योड़ा बोली चाहिन दंदभावने बंदावरी इस सब कुरालाई हुनों नदिनो को लाजी अध्यक्षको हैसियादले, सार्को अध्यक्षको हैसियादले, नेपाल लेता चाहिने, सक्रिय कूट्मिती गरने ते बेलाता आयो ने, मोग आयो ने, अब तेल्ले पत्तिको च अब हामी गरन सक्चाहों उत्तियों चेह अरको कुराबो, तर प्लाटफर्म तर क्रियेट वाच, यसे कारणले न सार्क जस्तो सहस्ता बने है दूई देस बिजको विवादले युद्धा को रूप लियेमा, नेपाल मा पाकिस्तानी जनता सनरार्थी नवल्लान भन्न शक्मिनना, छिम्बेकी मुलूक र खुल्ला सिमाना का क्यारण, नेपाल मा उनसक्ने समस्यालाई, सरकार ले भूजना पक्कई जरूरी छा, नेप समावेश राष्टर होले दवाव दिन पर छा, रो यो संगाई सिंगो सार्क काई भविश्य मा थी प्रस्ण उठेको छा दर्शक बिन्ध, निरंतर भारत्र पाकिस्तान को युद्धर तनाप के कारण सार्क ले सोचे जथी प्रगती गर नहीं सके को छाईना भारत ले पाकिस्तान लाई आत्लंक बादी हुलाई सम्रक्षन गरेको आरूप लगाउं दे आयको समने पाकिस्तान ले तेसलाई असुईकार गर दे आयको सा एस्त अभस्तामा इदुई सकती राष्टर के कारण कहीले सम्मा सार्क अलमल मा पर्ने हो अज़ई एक इन छाईना थाप प्रसंग जोडशाँ तर तेसागी एक कैसिन विश्रा दर्शक ब्रेंद न्यूज 24 टेलिविजन मा पाउर न्यूज 20 हुनूंचर हामी पाउर न्यूज मा आज़ सार्क छेत्र को भविश्य बारे बोली रहा काचाँ रव प्रस्तूत गर्चों आखिर कईले सम्मा एस्ताई और निश्चे को भुमरी मा गुजरी रहांचा सार्क रैसको भविश्य के होला अब तिर संदर्ब एती बेला भारत्र पाकिस्तान बीच बड़ी रहा को तिक्तातार युद्ध को खतराले उन्नाईसों सार्क सिकर सम्मेलन के हुने भणने अन्योल बड़े को श अईले अन्योल मात्र बड़े को शैना करीब सम्मेलन नाई इस्तगीत हुने अबस्तावा पुए को श भारत्र पाकिस्तान बीच सैनिक मृतिको घटनाला लेर बड़ दो तिक्तताता को कारण पाकिस्तान मा हुने सम्मेलन मा सह भागीता नजनावने भने संगाई सार्क को बैठक इस्तगीत हुने सम्भाबना देखिये को हो भारत ले शुरक्षा खतरा रायको बंदै पाकिस्तान मा सार्क शिकर सम्मेलन भाए आफुले भाग नलीने एस अगीनाई बताई सके कोछ तेस क्रम मा भुटान, बंगलादेश र, अफगान इस्तानलेपनी सार्क शिखर सम्मेलन मा भाग नलीने बताये पसे, सार्क शिखर सम्मेलन इस्तगन को चरण मा पुएको छा सम 1989 अशिता का छेत्रिय विकास र, आपसी सहयोग अभिवर्दी गने उदेशे का साथ इस्ताफित भायको सार्क पटक पटक भारत्र पाकिस्तान के कारण इस्तगित हो दयाये को चा जुन उदेशे का लागी सार्क इस्ताफना गरिये को थियो, अहिले तेई मार्गमा सार्क अगाडी बनना सके को चैना एस कारण एसको उदेशे माती नैं, पटक पटक पुनर विचार गर्न परने र, सार्क को अउचिते माती नैं, प्रश्न उठाईन धाले को चा दुई बर्श अगी नेपाल मा भायको 18 सार्क शिकर समेलन ले पनी, अरेक दुई बर्श मा सार्क समेलन गर्ने निर्णे गर्यू, प्रएति बिला सार्क अध्यक्ष राष्ट पनी नेपाल नहीं चा प्रतेक पठक सार्क समेलन प्रभावित हुने, मुख्य तया भारत्र पाकिस्तान बिज को बिशे नहीं हो, जसको कारण सार्क अगारी बन्न सकी रहको चाई न सार्क समेलन ले बड़ा पत्रमा रहको दस ओटा आधारलाई मानने उबने, कुने पनी देश को बिवादा स्वत बिशे र दिपक से बिशे न उठाउने भनियेको च, तर सुरक्षा को कारण देखायर भारत पंचिनूर थब देश अरूले पनी सह भागिता न जनाउने नि सार्क सिखर समेलन निर्धारित समय माई आयूना गईनू पर्छा, सार्क का सदस्य राष्टर होड़ी पनी दुई देश को तिक्तता हटाउन भारत्र पाकिस्तान लाई दवाब दिन जरूरी देखिन्छा दर्सक्विन्द szark çetra को आर्थिक बृदी सामाजिक प्रगतीर सास्कृतिक विकासमा त्रीव्रता ल्याउनूर सबै मानिशलाई श्वाबि मान का साथ रहनेर उनिह훈लाई आपणो उप्रा छेमता को मौसुस ग्रावने मूल नारा का साथ इस्तापित भाई को շार्क भार इसामाई अगी बर न सक्येको छा प्रतेक दूई दूई बर्ष महुनु पने सार्क शिखर समेलन पनी भारत्र पाकिस्तान बिसके बिबात को कारण चार बर्ष सम्मा लंबिये को इतिहास साक्षी छा रा इस्पटक पनी सारको अध्येक्षे राष्ट्रको हैसियतले नेपाल ले भारत्र पाकिस्तान बिचको जारी दोंदलाई घटाउना प्रभावकारी भुमिका खेलना जरूरी देखिन्छा रा एत्ती नहीं आजको पावर न्यूस थप न्यूस का लागी हामरो वेबसाइड www.news24nepal.tv मा हैर नोला साथे हामी लाई फेस्बूक टुईटर रा यूटूब मा पनी फालो गरना सकना हुँँछ अहिलेलाई विदा दिनोस हामी पुन्द निर्मान शबल नत्रुतर सुसासन को निरंतर फालो अप मा छाओं नमस्ते